Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग pharmaceutics का चैप्टर नंबर 4 का लेक्चर नंबर 4, जहां हम लोग पढ़ने वाले हैं filteration, है ना। filteration मतलब हम लोग किसी चीज को छान रहे हैं। तो छानने से बड़ा सिंपल सा समझ में आता है, आ, कुछ नहीं समझना हमें, चाय का छानना याद कर लो बस। चाय के जो छानने की प्रोसेस है बस डिट्टो वही है यहाँ पर filteration, ठीक है ना। लेकिन कुछ साइंटिफिक टर्म्स और कुछ साइंटिफिक, अ, जो बातें हैं वो हम यहाँ सीखेंगे। उसके पीछे लगने वाला लॉजिक देखने में बड़ा आसान लगता है कि हमने चाय डाली, चाय पत्ती थी उसके अंदर और वो, अ, छलनी से छन गई। अब वो हम लोग कई बार फिर ये भी देखते हैं कि शुरुआत में चाय डालते हैं तो बड़ी तेजी से छनती है, फिर कई बार नहीं छनती है, तो तमाम बातें होती हैं उसके अंदर। हम लोग कहते हैं कि इसके अंदर कोई चीज़ फंस गई है, तो उसको हम साइंटिफिकली समझेंगे, that's it, ठीक है ना। तो filteration का सिंपल सा मतलब क्या है, यहाँ पे हमारे पास छानना है, कोई चीज हम लोग क्या कर रहे हैं, छान रहे हैं, ठीक है। तो लैब में जब दवाइयां वगैरह बनाते हैं तो बहुत सारा filteration करना पड़ता है। अगर ये फार्मास्यूटिकल वाली यूनिट है, शुरुआत से आ जाए अगर, तो हमने क्या किया था, साइज रिडक्शन किया था, सेपरेशन किया था, मिक्सिंग कर ली है। मिक्सिंग करने के बाद अब क्या करेंगे, छान छून के हम लोग चीजों को अलग करेंगे। अ, ओके, तो स्टार्ट करते हैं filteration. तो क्या है filteration में, क्या बोल रहा है और समझते हैं हम लोग। तो कह रहा है filtration is the solid liquid separation. Solid और लिक्विड का सेपरेशन है, उसको अलग करना, ठीक है ना। सॉलिड और लिक्विड के अलग करने को यहां पर क्या बोला गया है, सेपरेशन। क्योंकि जनरली यहां पर क्या होता है, हम लोग हमारी प्रिपरेशन ज्यादा टैबलेट और पाउडर की रहती है, तो उसमें से हम कोई चीज जब बनाते हैं तो सॉलिड और लिक्विड को अलग करते हैं। Where the liquid passes through the porous medium. Porous का मतलब होता है जालीदार, जिसमें छेद होते हैं। तो लिक्विड को हम लोग जालीदार जो मीडियम होता है, माध्यम होता है, उससे पास कराते हैं to remove the fine suspended solid. और उसमें जो सॉलिड तैर रहे होते हैं वो ऊपर रह जाते हैं और छन के चीज बाहर आ जाती है। तो सेम जो चाय की तरह हम लोग प्रोसेस करते हैं। तो अब देखो चाय को हम लोग समझते हैं और उसमें किसको क्या कहेंगे, कई बार ये चीज इंपॉर्टेंट रहती है। तो हम मान लेते हैं कि ये हमारे पास क्या है, छलनी है। चाय पत्ती छानते हैं हम लोग, चाय पत्ती नहीं मतलब चाय छानते हैं, ठीक है। तो ये इसको हम लोग क्या बोल रहे हैं, छलनी बोल रहे हैं। अब छलनी के अंदर क्या लगी होती है, जाली लगी होती है। क्या लगी होती है, जाली लगी होती है। तो उसको हम लोग क्या बोल दिया, फिल्टर मीडियम बोल दिया। नीचे हमारा ग्लास रखा हुआ है, ये चाय छन के आ गई, फिल्ट्रेट। क्या छन के आ गई है, चाय छन के आ गई है, ठीक है। अब समझो स्लरी, जो पूरी चाय बनके तैयार हो गई वो हम लोग ऊपर से डाल देते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्लरी। यानी कि जो भी हमारा पाउडर और लिक्विड एक सॉल्यूशन तैयार है छानने के लिए, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, स्लरी बोलते हैं। सस्पेंशन टू बी फिल्टर्ड, जिसको हमें छानना है।
Then filter medium, porous medium use to retain solid. तो फिल्टर मीडियम ये वो मीडियम होता है जैसे कि चाय की पत्ती में छलनी में लोहे की जाली लगी होती है, ठीक है, तो उसको हम बोलते हैं फिल्टर मीडियम, जो कि क्या करेगा, जो सॉलिड पार्टिकल है उसको अपने ऊपर रख लेता है, ठीक है। Then filter cake, accumulated solid on the filter, जो चाय पत्ती यहां पर रह जाएगी ऊपर सॉलिड सॉलिड है ना, तो वो यहां पर क्या कहलाता है, फिल्टर केक। फिल्टर केक यानी कि जो यहां पर चाय पत्ती है ना, चाय पत्ती जो छन के यहां रह गई, और फिल्ट्रेट अल्टीमेटली जो clear liquid passing through the filter जो छन करके बाहर आ गया है उसको हम लोग क्या बोल देते हैं, फिल्ट्रेट बोल देते हैं। क्लियर है? ये दो चार बातें बीच में इस्तेमाल होती रहेंगी तो समझते रहना। क्लियर है? मैंने कहा ना यहाँ पे कुछ टर्म्स पढ़ेंगे बाद बाकी हमको अब ये प्रोसेस तो पता ही है छानने की, पर स्लरी किसे कहते हैं, फिल्टर मीडियम क्या है, फिल्टर केक क्या है, फिल्ट्रेट क्या है, ये पता होना चाहिए था। आगे आते हैं, ऑब्जेक्टिव क्या भैया, ऑब्जेक्टिव क्या होता है सबको पता है ना, हम लोग क्या कर रहे हैं, दवाइयां बनानी है, तो कोई भी unit operation, ये भी क्या unit operation है, तो किसी भी ऑब्जेक्ट उसका ऑब्जेक्टिव क्या रहता है, हम लोग चाहते हैं कि हमारी साफ सुथरी और एकदम बेहतर मेडिसिन बने। अब उसमें कुछ टर्म्स हम लोग ऐड कर लेंगे। Separating solid from liquid and gases is the main goal of filtration. हमें सेपरेट करना है, हमें क्या करना है, सेपरेट करना है सॉलिड को लिक्विड से, ये हमारा मेन गोल होता है। इसके अलावा it also include remove contaminated particles. पहला goal separate solid from liquid, पहला goal separate solid from liquid, ये सबसे मेन गोल होता है। दूसरा गोल कंटेमिनेटेड पार्टिकल, कोई चीज अनवांटेड थिंग है कोई, है ना, कोई डस्ट पार्टिकल वगैरह, तो उसे अलग करना है from dispersing fluid so that it can be recovered, है ना, जिससे कि हम उसको वापस से पा सकें। किसको पा सकें, to remove contaminated particle from dispersing fluid so that it can be recovered, ताकि फ्लूइड हमें वापस से साफ सुथरा मिल सके। To recover solid particle by eliminating the dispersing fluid, उल्टा भी हो सकता है, उसके अंदर जो सॉलिड पार्टिकल हम चाहते हैं हमें वो मिल जाए और फ्लूइड अलग हो जाए, तो ये उल्टा भी कर, हो सकता है। टू रिकवर सॉलिड पार्टिकल, इस बार हमें क्या रिकवर करना है, सॉलिड पार्टिकल्स को रिकवर करना है और डिस्पर्सिंग फ्लूइड को अलग कर देना है। To produce high quality solvents and solid, अच्छी क्वालिटी के सॉल्वेंट, यानी कि जब उसके अंदर सारा हम लोग गंदगी हटा देंगे तो अच्छी क्वालिटी के सॉल्वेंट और जो बचा हुआ सॉलिड जो रहता है उसके अंदर वो हमको मिल जाएंगे। To purify the air and pharmaceutically useful gases, ठीक है, एयर को हम लोग इस्तेमाल, अ, प्यूरिफाई करते हैं या फार्मास्यूटिकली यूजफुल गैसेस को हम लोग क्या करते हैं, इसके थ्रू प्योर कर, प्योर करते हैं by removing particulate matter. Particulate क्या होता है, उसके अंदर जो सॉलिड पार्टिकल्स होंगे। To sterilise thermolabile parenteral product, thermolabile जो हीट करने से पेरेंटल प्रोडक्ट खराब हो सकते हैं, कोई सिरप वगैरह या कोई और चीज है, तो उसको हम लोग फिल्टर करके, अल्ट्रा filteration एक प्रोसेस होती है, उसके अंदर बैक्टीरिया वगैरह छन जाते हैं सब कुछ, ठीक है ना, वो अभी अपने कोर्स में नहीं है, ठीक है, अल्ट्रा filteration कहलाता है, जिसमें बैक्टीरिया वगैरह सब छन जाते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, उस पेरेंटल प्रोडक्ट को हम लोग फिल्टर कर सकते हैं। अगर उसको हीट के थ्रू स्टेरिलाइज करने से अगर वो प्रोडक्ट खराब हो सकता है तो फिल्टर करके भी हम लोग उसे स्टेरिलाइज कर सकते हैं। बात समझ में आ रही है?
ठीक है, अब फैक्टर अफेक्टिंग filteration ये अपने कोर्स में नहीं है, बट बेटा जब वन मार्क्स क्वेश्चन आएगा तो बहुत ज्यादा संभावना है कि पूछ सकता है। एक जनरल, ये तो जनरल सी बात है कि अब छोटी सी बात में तुमसे पूछ लो, बताओ जब तुम चाय छान रहे हो तो कौन-कौन से चीजें उसको अफेक्ट करेंगी, तुम बोल दोगे चाय पत्ती का साइज, बहुत बड़े-बड़े साइज होंगे तो जल्दी फंसेगा, है ना, तमाम चीजें हैं उसके अंदर। तो प्रेशर, तुम चाय को ऐसे धीरे-धीरे करो और चाय को ऐसे ऐसे करके उठा के डालो तो बहुत तेजी से गिरेगा, तो बहुत जल्दी छनेगा। विस्कोसिटी, चाय जितनी गाढ़ी होगी उतनी धीमे छनेगी। Surface area of filter media, जिसे छान रहे हो उसमें जाली इतनी बड़ी है कि जाली इतनी बड़ी है। Temperature of liquid to be filtered, ये भी फर्क डालता है, temperature of the liquid to be filtered. अब इसमें क्या है, ऐसे देखने को तो नहीं मिलता है कि हम लोग जैसे जनरली नहीं देख सकते कि जो चीज, अ, लिक्विड, अ, गर्म हो जाती है उसकी विस्कोसिटी कम हो जाती है। सिंपल समझो, हॉट डिक्रीजेस विस्कोसिटी, जो चीज गर्म होती है वो विस्कोसिटी क्या कर देती है, डिक्रीज कर देती है। तो विस्कोसिटी का हमारा हम लोग देख चुके फर्क पड़ता है। ये इसमें लिखना नहीं बहुत ज्यादा, बस समझ लो कि ये होते हैं, ठीक है ना। पार्टिकल साइज समझिए गए हम लोग, जितना बड़ा पार्टिकल साइज होगा फंसेगा जाकर के। Pore size of filter media, अच्छा ये सरफेस एरिया हो गया। सरफेस एरिया का मतलब छलनी हमारी इतनी बड़ी है या छलनी हमारी इतनी बड़ी है। और pore size of filter media मतलब साइज छलनी के अंदर जो, अ, छेद है वो ऐसे बड़े-बड़े हैं या छोटे-छोटे हैं। Thickness of the cake, cake मतलब जब हम लोग चाय पत्ती छान रहे हैं तो हमने क्या कहा, मान लो दस लोगों का कप बनाया हमने, छान रहे हैं, स्टार्टिंग बड़ी तेजी से छनती है और फिर धीरे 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 हम लोग क्या देखते हैं, जैसे जैसे चाय पत्ती उसके अंदर इकट्ठी होने लगती है, filteration थोड़ा सा धीमा होता है, लेकिन वो filteration बहुत अच्छा होता है। filteration धीमा हो जाएगा लेकिन बहुत साफ सुथरा फिल्टर होगा वो। और nature of the solid material, ठीक है, जो मटेरियल इसके अंदर, आ, हम लोग जो जिसका केक बन जाएगा वो कैसा है, एकदम हार्ड होके जम गया है या अपने अंदर से लिक्विड का अलाउ कर रहा है। तो ये तमाम चीजें हैं जो फैक्टर्स अफेक्ट करती हैं। जस्ट नॉलेज के लिए है, फिर बता रहा हूं मैं, इसमें बहुत ज्यादा डिटेल में मत चले जाना। क्लियर है बातें? ठीक है, ये तो जनरल बातें, मैंने क्या कहा, जनरल बातें हैं, ये आती हैं, बस केवल समझनी है कि अच्छा साइंटिफिकली हम इस चीज को ये कहते हैं। क्लियर है? चलें आगे। Now theoryoffilteration। अब theoryoffilteration का मतलब क्या है, यहां पे बताने की कोशिश की गई है कि फिल्टर, filteration होता कैसे है ना। तुम लोग कहोगे सर ये कोई समझने वाली चीज है, साइंटिफिकली समझना है, ठीक है ना। पानी कैसे गर्म होता है, है ना, हम लोग साइंटिफिकली समझते हैं कि उसके पार्टिकल गर्म हो करके ऊपर आते हैं, साइड के ठंडे पार्टिकल नीचे जाते हैं ना, कभी पढ़ा होगा फिजिक्स में। तो वैसे ही हमको यहाँ पर इसको साइंटिफिकली समझना है filteration को, दैट्स इट, वही है theoryoffilteration. ठीक है। The flow of liquid through a filter follows the basic rule. अगर हम लिक्विड को किसी फिल्टर से फ्लो कराएं तो कुछ बेसिक रूल फॉलो होते हैं। कौन-कौन से रूल हैं, आओ देखें। Flow of any liquid through the medium offering resistance. जब भी हम किसी लिक्विड को किसी मीडियम के थ्रू क्या कराएंगे, फ्लो कराएंगे, तो क्या होगा, रेजिस्टेंस ऑफर होगा। रेजिस्टेंस का मतलब क्या हो गया, रेजिस्टेंस का मतलब क्या हो गया कि जब कोई फ्लूइड उसके अंदर जाएगा तो आ, जैसे छलनी है, चाय डालोगे तो चाय को छलने में आ, दिक्कत करेगा ना। कप में तुम बिना छलनी के चाय डालो और छलनी लगा के चाय डालो, तो छलनी जब लगेगी तो चाय थोड़ी धीमी जाती है, तो हमको क्या मिलता है, रेजिस्टेंस मिलता है। The rate of flow may be expressed as rate equal to driving force upon resistance. Rate of flow कितना तेजी से फ्लो करेगा, तो ड्राइविंग फोर्स, ड्राइविंग फोर्स मतलब जो उसको धक्का लगा रही है। ऑब्वियसली बात है, हम लोग चाय के, जो चाय को ये मान लो छलनी है, ऐसे छाने और फिर चाय को इतने ऊपर से गिराएं, तो ये गिरने से क्या है, प्रेशर बढ़ जाएगा, तो ये प्रेशर क्या कहलाएगा, ड्राइविंग फोर्स, जो उसको धक्का लगा रहा है, और रेजिस्टेंस, तो ड्राइविंग फोर्स अपॉन रेजिस्टेंस, किस गति से फ्लूइड फ्लो करेगा फिल्टर के अंदर, वो क्या कहलाएगा, driving force upon resistance. The rate of filtration may be expressed as volume litre per unit time, है ना, कितना volume per unit time pass हो रहा है, तो रेट ऑफ filteration क्या होगा, कितना वॉल्यूम पर यूनिट टाइम उस छलनी से छन रहा है, सिंपल सी बात है। Driving force equal to pressure upstream minus pressure downstream, मतलब कि जो प्रेशर ऊपर से आ रहा है, ड्राइविंग फोर्स क्या होगा, मान लो ये छलनी है, ठीक है, तुमने यहां से गिरा रहे हो, और यहां जो प्रेशर है और यहां जो प्रेशर है, इन दोनों का डिफरेंस, यही तो होगा ड्राइविंग फोर्स। नाउ ठीक है, resistance is not constant, resistance constant नहीं रहता है, जैसे जैसे इसके अंदर स्लरी मतलब केक जमना शुरू होती है, यानी चाय पत्ती जमना शुरू होती है, रेजिस्टेंस इंक्रीज करता रहता है। Filtration is not a steady state, ये लगातार एक समान नहीं रहता है, ठीक है। filteration जो होता है, the rate of flow will be greatest at the beginning of filtration process, हमको ही पता है शुरुआत में filteration बड़ी तेजी से होता है, since the resistance is minimum, शुरुआत में रेजिस्टेंस बहुत कम होता है। आफ्टर फॉर्मिंग फिल्टर केक, यानी जब चाय पत्ती छलनी के अंदर जम जाएगी, that is called filter cake, its surface act as a filter medium, वो चाय पत्ती का जो जमा हुआ पार्ट है वो भी फिल्टर मीडियम की तरह एक्ट करता है। पाउडर और granules bed visualised as a bundle of capillaries. अब समझो बात को, ये वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। अब जो इसमें मान लो ये चाय पत्ती का, ठीक है, अब इसमें हम्म, अब मान लो ये ना इसका चाय पत्ती वो है, चाय पत्ती जमी हुई है, क्या जमी हुई है, चाय पत्ती। तो कैपिलरी, कैपिलरी का मतलब क्या है, तुम लोगों ने कभी देखा होगा, बहुत ही बहुत ही महीन पतले पाइप के कांच होते हैं, या फिर यूं कह लें कि जिससे हम लोग कोल्ड ड्रिंक सिप करते हैं, क्या सिप करते हैं, कोल्ड ड्रिंक, उसको बहुत महीन कर दो, यानी कि जितना हमारा बाल बराबर है उसके बीच में छेद कर दो, इतना महीन पाइप, उसे क्या कहते हैं, कैपिलरी, ठीक है ना। तो वो कह रहा है कहीं ना पाउडर और ग्रेन्यूल बेड्स, ये जो पाउडर जम गया है, यानी कि ये जो पाउडर चाय पत्ती यहां जम गई है, अब इसको गौर से देखें अगर हम लोग, तो ये कैपिलरी की तरह एक्ट कर रही है। ये देखो कैसे एक्ट कर रही है, ये कैपिलरी बहुत ही महीन महीन पाइप जिनसे कि चाय पत्ती छनके जाएगी, ओह सॉरी चाय छनके जाएगी, या फिर यूं कह लो कि हम जो छानना चाह रहे हैं चीज, वो चीज इन कैपिलरीज, ये क्या बन गई कैपिलरी, इनसे छनके जाएगी। इस कैपिलरी को हम लोगों ने ऐसे गिरा दिया है, इसको समझाता हूं मैं अभी, ठीक है। अब मान लेते हैं ये पतली पतली बहुत सारी यहां पे ऐसे कैपिलरी बन गई हैं, और इस कैपिलरी को, ठीक है, अब क्या है, इन कैपिलरीज को ऐसे ऐसे कर दिया, ये बीच में रास्ता है जिनसे कि, ये बीच में रास्ता है जिनसे कि फिल्टर हमारा छनके जाएगा। तो सेम चीज यहां पर है, ये क्या है, कैपिलरी है जिनसे कि हमारा चाय छनके जाएगी, या फिर यूं कहो जिससे कि हमारा फिल्टर छनके जाएगा। तो ये इतना, ये क्या हो जाएगा, कितना एरिया है इसका, that is surface area. Upstream pressure, यहां पे कितना प्रेशर लग रहा है, ये डाउन स्ट्रीम प्रेशर आ जाएगा यहां पर आते आते, ठीक है। ये लेंथ कितनी लंबाई से होता हुआ जा रहा है, ठीक है ना, विस्कोसिटी, ठीक है, ये हो गया। तो ये कुछ बातें हमें समझनी है कि पाउडर और ग्रेन्यूल बेड, जो ग्रेन्यूल यहाँ पे जो चाय पत्ती के दाने हैं वो एक बंडल ऑफ कैपिलरीज, बहुत सारे कैपिलरीज के बंडल्स की तरह बिहेव करते हैं। क्लियर है बातें, ठीक है। ये इसकी लेंथ हो जाएगी, ये डाउन स्ट्रीम प्रेशर मतलब नीचे आते आते कितना प्रेशर रह गया, ऊपर कितना प्रेशर है, इन दोनों का जितना डिफरेंस होगा उसी हिसाब से तो प्रेशर लगेगा, ये जो डिफरेंस क्रिएट होगा उतनी उसी ताकत से ये आगे क्या करेगा, फ्लो करेगा। आगे आते हैं, तो अब अगर ये हमको बेसिक बात समझ में आ जाती है, ठीक है, ये क्या है इसका बेसिक बातें, बेसिक बातें मतलब एक नॉर्मल चीजें, बेसिक रूल्स, जब छनती है कोई चीज तो ये सारी चीजें क्या होती हैं, फॉलो होती हैं। जब कोई चीज छनती है तो ये सारी चीजें क्या होती हैं, फॉलो होती हैं। अब इसी चीज को देखते हुए क्या हुआ है कि दो तीन, अ, साइंटिस्ट हैं, उन्होंने अपनी अपनी क्या दी है, थ्योरी दी है। उन्होंने अपनी अपनी क्या दी है, थ्योरी दी है। जैसे कि पॉइजलीस, अ, पॉइजलीस इक्वेशन है, डार्सी इक्वेशन है और कॉन्जी कारमैन इक्वेशन है, ठीक है। और यही इक्वेशन हमारे पास क्या है, theoryoffilteration के अंदर आती है। तीन है, ठीक है। क्वेश्चन आएगा theoryoffilteration तो कम से कम तीन नंबर में आना चाहिए या पांच नंबर में आना चाहिए। तो ये तुम्हें तीनों इक्वेशन लिख करके जस्ट रट लो, ठीक है। ये फिजिक्स का मैटर है, किसका मैटर है, फिजिक्स का। बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, केवल इतना कॉन्सेप्ट जो अभी मैंने समझाया, इतना अगर कॉन्सेप्ट समझ में आ गया है, इसी को लेकर के फॉर्मूले क्रिएट हो गए हैं, बहुत ज्यादा डिटेल में इसके नहीं जाना है, हमें केवल आंसर लिखना है। तो ये तीनों के बारे में सिर्फ इक्वेशन लिख करके उसे एक्सप्लेन करके आना है, तुम्हें ज्यादा कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो देखो पॉइजली इक्वेशन क्या कहती है, तो Poiseuille consider that filtration is, ये क्या कंसीडर करता है, filteration is similar to the streamline. ये चीज याद रखेंगे। स्ट्रीमलाइन का मतलब एक ऐसी धारा जो लगातार फ्लो करती है, उसे क्या कहते हैं, स्ट्रीमलाइन। एक ऐसी धारा होती है जो कम ज्यादा कम ज्यादा कम ज्यादा हो रही है, और एक ऐसी धारा जो लगातार फ्लो करती है। किसी नदी में एक समान पानी का बहना स्ट्रीमलाइन फ्लो कहलाता है, ठीक है। और उसको अगर पानी कभी कम हो रहा है, कभी ज्यादा, कभी छलक रहा है, कभी कुछ हो रहा है, तो उसे हम टर्बुलेंट फ्लो कहते हैं, ठीक है ना। तो इसने कहा कि filteration एक समान है, है ना, कभी भी कम ज्यादा नहीं होगा। Flow of liquid under pressure through capillary, जो लिक्विड है वो कैपिलरीज के अंदर प्रेशर के थ्रू फ्लो करता है, उसके ऊपर जो प्रेशर लगता है तो उसके हिसाब से उसने अपना क्या दिया, एक इक्वेशन दी, pi delta P. Delta P क्या हो जाएगा, change in pressure, P two में से minus P one, up pressure minus down pressure, R radius of capillary, ये जो कैपिलरी था इसका रेडियस, ठीक है, टी थिकनेस आ जाएगी अपनी, देखते हैं इसको, टी टाइम हो जाएगा, आगे आते हैं, देखते हैं। V is the rate of flow, V क्या हमारे पास, रेट ऑफ फ्लो, किस गति से, किस गति से फ्लूइड फ्लो करेगा, ठीक है। Delta P pressure difference across the filter, है ना, यहां से लेके यहां तक का प्रेशर डिफरेंस कितना है। देन uh, आते हैं हम लोग R, radius of the capillary in the filter bed, ये रेडियस आ गया, ठीक है। L thickness of the filter cake, L क्या आ जाएगा, thickness of the filter cake, ये देखो एल कितने लंबा है ना, ये जो यहां पे मैंने बताया था कितना थिकनेस है इसकी, ये आ जाएगी एल की value, thickness. N viscosity of filtrate, और टी हमारे पास क्या आ जाएगा, टाइम आ जाएगा, ठीक है। एन क्या आ जाएगा, विस्कोसिटी ऑफ फिल्ट्रेट आ जाएगा, कितनी उसकी विस्कोसिटी, कितना गाढ़ा है हमारा फिल्टर जिसको छान रहे हैं, ठीक है। If the cake is composed of bulky mass, अब क्या कह रहा है उसके अलावा, तो मैंने क्या कहा, इनमें कुछ नहीं है, मेन पॉइजली जितनी तीन हम पढ़ेंगे ना उसमें उन्होंने मेन क्या कंसीडर किया है, उसके बाद उनका फॉर्मूला और उस फॉर्मूले को एक्सप्लेन कर देना, हो गया हमारा theoryoffilteration. बात समझ में आ गई? स्टार्टिंग में दो चार बातें जो था जनरल रूल वो बताओगे, फिर ये एक्सप्लेन कर दोगे, दैट्स इट। बहुत ज्यादा डीप और डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है। अब क्या कह रहा है, if the cake is composed of bulky mass, bulky mass मतलब बहुत ज्यादा है, of particle and the liquid flows through the interstices, मतलब उसके पोर से, then flow of liquid through this may be expressed by this equation. तो वही बात कह रहा है कि जब यहां पर क्या है कि छानते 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 यहां पर एक बल्कि मास इकट्ठा हो गया और उनके पोर से होता हुआ फ्लूइड जा रहा है, तो हम लोग पॉइजली की इक्वेशन का इस्तेमाल कर सकते हैं। क्लियर है बातें? नाउ डार्सी इक्वेशन। अब डार्सी ने क्या कहा, डार्सी ने कहा Poiseuille law assume that the capillary found in the filter are highly irregular and non uniform.
ठीक है, जो वो क्या है, Poiseuille's law assume that the capillaries found in the filter are highly irregular and non uniform. Poiseuille law ने एज्यूम कर रखा है कि जो कैपिलरीज हैं वो बहुत ज्यादा इरेगुलर है, मतलब कहीं तो ऐसी हैं, कहीं ऐसी हो जाएँगी, मतलब कहीं मोटी हैं कहीं पतली हैं, बहुत ज्यादा इरेगुलर है। Therefore, if the length of capillary is taken as the thickness of bed, a correction factor of radius is applied so that the rate is closely approximated and simplified. तो डार्सी ने सिंपली कुछ नहीं किया, उसने कहा कि जब कैपिलरीज हमारी इरेगुलर हैं तो क्यों ना हम रेडियस को हटा दें, क्यों ना हम रेडियस को हटा दें, ठीक है ना। तो हम लोग रेडियस को क्या कर देंगे, जो रेडियस वाला फैक्टर था उसको हटा देंगे, जिससे कि हमारी कैलकुलेशन बहुत ज्यादा आसान हो जाएगी। तो उसने वही किया। The factor influencing the rate of filtration has been incorporated into the equation by Darcy, ठीक है ना। The factors influencing the rate of filtration has been incorporated, जो जो फैक्टर उसके अलावा थे उसको उन्होंने रखा, बाकी को हटा दिया। अब उसने आर को हटा दिया, यहां पर के और ए ये इंट्रोड्यूस कर दिया, ठीक है। तो यहां पर क्या हो गया, के क्या आ गया, परमिबिलिटी कोएफिशिएंट ऑफ केक, कितना अलाउ करेगा परमिबिलिटी कोएफिशिएंट। ए क्या हो गया, surface area of porous bed, ये जो पोरस है ना इस तरह से, ये सरफेस एरिया पूरा, ये इसका पोरस बेड का आ गया। Other terms are same as previous equation, बाकी सारी टर्म्स जो पहले वाली इक्वेशन की है वो सारी हैं, तुम लोग ऐसे नहीं लिखोगे, तुम लोग पूरा लिख के आओगे, ठीक है ना। Okay, K depends on the characteristics of cake, के किस पे डिपेंड करेगा, केक की कैरेक्टरिस्टिक्स पर, such as porosity, specific surface area, उसका सरफेस एरिया कितना है, और कंप्रेसिबिलिटी, कितना वो कंप्रेस हो सकता है ना, चाय पत्ती को जब छनने पर दबाओ तो दब जाती है। तो के इन सब चीजों पर डिपेंड करेगा, ये याद रखेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन में पूछा सकता है। तो यहां पर सिंपली क्या है, डार्सी ने क्या कर दिया, पॉइजली का जो रेडियस वाला फैक्टर था उसे हटा दिया, जिससे कि क्या हो जाए, चीजें आसान हो जाए, चीजें गड़बड़ ना हो, ठीक है। तो एक तरह से करेक्शन कर दिया उसने, क्लियर है। तो अल्टीमेटली क्या है, रेट ऑफ फ्लो हमें दिया जा रहा है theoryoffilteration में, किस गति से फिल्ट्रेट छनेगा, filteration होगा, वही चीज बताई जा रही है, ठीक है। नाउ कॉन्जी कार्मेन इक्वेशन, तो is widely used for filtration. इसको थोड़ा सा देख लो, सिर्फ फॉर्मूला याद रखना है हमें, सारी चीजें लगभग सेम है, एक ई फैक्टर जोड़ा गया और एक एस फैक्टर जोड़ा गया, ठीक है। ई क्या है, पोरोसिटी ऑफ केक, ठीक है। एस क्या है, specific surface area of particle comprising the cake, कहीं ना कहीं वहां पर, ठीक है। और बाद बाकी सारी चीजें क्या है, सेम है। तो specific surface area of particle, ध्यान रखना, ये सरफेस एरिया पूरे बेड का था, ये सरफेस एरिया किसका है, पार्टिकल का है, पार्टिकल एक एक पार्टिकल का, ठीक है। और ये ई क्या आ गया, पोरोसिटी ऑफ बेड आ गया, बाद बाकी सारी चीजें सेम है, ठीक है। तो मेन चीज हमें फॉर्मूले याद रखने हैं, और बहुत रेयर है, आना नहीं चाहिए कि इस फॉर्मूले पर कोई क्वेश्चन आ जाए, वैसे आएगा नहीं, फिर कोई क्वेश्चन आया नहीं अभी तक, ठीक है ना। तो फॉर्मूले याद रखेंगे, उसके टर्म्स याद रखेंगे, दैट्स इट, हो गया अपना काम, ठीक है ना। Other terms are same as previous equation. Limitations क्या है, does not consider the fact that depth of the granule bed is lesser than the actual path traversed by the fluid. जो डेप्थ होता है, depth of the granular bed is lesser than the actual path traversed by the fluid. Actual में क्या होता है, जो हम लोग क्या करते हैं, एक्चुअल में छान रहे हैं करके, तो जो फ्लूइड जो एक्चुअल पाथ ट्रेवल करता हुआ जा रहा है, बेड का साइज तो कम है लेकिन जो फ्लूइड है वो ज्यादा लंबा पाथ ट्रेवल करके जाता है। यानी कि हम यूँ कह सकते हैं, मान लो साइज तो ये है लेकिन हमारा फ्लूइड कैसे जाएगा, फ्लूइड हो सकता है ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके ऐसा जाए। तो actual path followed by the fluid है ना, वो बड़ा होता है, ठीक है, बेड के साइज से। तो actual depth of the granular bed is lesser than the actual path traverse by the fluid. Fluid के द्वारा जो एक्चुअल पाथ फॉलो किया जा रहा है वो ज्यादा होता है, बेड का साइज कम होता है। क्लियर है, दिस इज द फ्लूइड और ये हमारा क्या है, बेड साइज। बेड की डेप्थ कर लें, बेड की क्या कर लें, डेप्थ कर लें, ठीक है ना, क्लियर है। Now classification of filtration equipment. अब हम लोग किस किस तरीके से इसको छान सकते हैं, तो कई सारे इक्विपमेंट है, filter press, meta filter, filter leaf, membrane filter अपने कोर्स में है, फिल्टर कैंटेड और सिंटर्ड फिल्टर्स। तो ये दो अपने कोर्स में है, बाद बाकी अपने कोर्स में नहीं है, तो केवल नाम मैंने सुझा दिए कि ये सारे फिल्टर भी होते हैं। क्लियर है, चलें आगे। Membrane filter, membrane filter very simple, बहुत पतला सा, अगर तुम लोग लैब में गए हो तो पतला सा बहुत कागज की तरह रहता है, है ना, उसको हम लोग फिल्टर की तरह इस्तेमाल कर लेते हैं। प्रिंसिपल क्या है, it function like a sieve, ये एक छलनी की तरह काम करता है। And trap the particle, particles को ऊपर फंसा लेता है, यहां लगा देंगे, पार्टिकल फंस जाएंगे on its surface. That is work on the principle of surface filtration. Surface filtration का मतलब क्या होता है, देखो जब चीजें ऐसी होती हैं, मान लो ये क्या है, फिल्टर पेपर है, ठीक है, और हमारे जितने भी पार्टिकल्स हैं वो सारे के सारे ना इसी के ऊपर ही रह गए, कोई भी इसके अंदर नहीं गया, उसे हम लोग कहते हैं सरफेस filteration, कि सरफेस पे ही सबको ये रोक देता है। क्लियर है, इस टाइप से दिखाई पड़ता है। तुम लोग लैब में गए हो तो बहुत इजीली देखा होगा, हम लोग इस तरह से यहाँ लगा देते हैं, इस वाले नीचे वाले में एक संक्शन लगा देते हैं, जिससे कि अच्छी तरीके से पूरा पूरा जो फिल्ट्रेट है ये प-, इसके अंदर क्या डालते हैं हम लोग, स्लरी डाल देते हैं, यहाँ बीच में फिल्टर, membrane filter फंसा देते हैं ये फोर्सेप के थ्रू, ठीक है। स्टेनलेस स्टील होती है, रबड़ स्टॉपर होता है, बीच में नोजल होता है, फिर यहाँ पे एक वैक्यूम पंप लगाते हैं, खींचता है, मतलब पानी डालने के बाद ये और खींचता है, जिससे कि सारा का सारा फिल्ट्रेट छन के आ जाए, ठीक है। तो diagram is not so important, principle हमें याद रखना है।
उसके बाद आते हैं कंस्ट्रक्शन पे। कंस्ट्रक्शन क्या कह रहा है, membrane filter are made of thin and flat membranes of cellulose derivative. याद रखेंगे membrane filter किसके बने होते हैं, बहुत पतले होते हैं और चौड़े से होते हैं। किसके बने होते हैं, सेलुलोज डेरिवेटिव के बने होते हैं, सच एज सेलुलोज एसीटेट और सेलुलोज नाइट्रेट, है ना। सेलुलोज कहाँ पाया जाता है, प्लांट के अंदर पाया जाता है, तो प्लांट की जो छाल होती है उसको काट पीट करके बनाया जाता है इसको। दिस फिल्टर आर ब्रिटल, ये ब्रिटल होते हैं, टूट सकते हैं when in dry condition and can be stored for a indefinite period, और काफी लंबे समय तक इसको हम लोग स्टोर कर सकते हैं। The filters are between 50 और 150 micrometer thick and are available in sizes up to 60 centimetre square, है ना, काफी बड़े साइज में अवेलेबल होते हैं। तो 50 से 150 माइक्रोमीटर के मोटे होते हैं, थिकनेस इसकी जो होती है, और सरफेस एरिया होता है वन, सिक्सटी सेंटीमीटर स्क्वायर तक इसका एरिया हो सकता है। वर्किंग की बात करें तो यहाँ पर कुछ ऐसा है नहीं खास। अब membrane filter है 400 से 500 मिलियन पोर्स होते हैं इसके अंदर, बता देंगे इसके छेद होते हैं इसके अंदर। पर स्क्वायर सेंटीमीटर, एक पर स्क्वायर सेंटीमीटर में बहुत इतने सारे पोर्स हैं और फिल्टर सरफेस, ठीक है। The pores are absolutely uniform, सारे के सारे पोर एक समान साइज के होते हैं in the size and occupy about 80% of the filter volume, है ना। 80% का मतलब क्या हो गया भाई, मैंने पहले ही बताया था जब हम लोगों ने सीव वाला पार्ट किया था कि देखो ये तार है, ये तार कुछ एरिया घेर रहे हैं, और जो केवल ये पूरा सरफेस एरिया इसका देख लें हम लोग, टोटल सरफेस एरिया और इन सबके सरफेस एरिया को काउंट कर लें तो अंदर के छेदों का सरफेस एरिया देखेंगे तो कम निकलेगा ना। तो वही कह रहा है इसमें जो पोर्स होते हैं वो 80% ही वॉल्यूम को कवर करते हैं, ठीक है ना, टोटल सरफेस एरिया का। To avoid rapid clogging, clogging मतलब ब्लॉकिंग, है ना, छेद ब्लॉक ना हो जाए of a membrane, pre filtration is often required. हम लोग क्या करते हैं, एक बार उसे साफ सुथरे पानी से उसको रख करके पानी डाल देते हैं, जैसे कि अच्छे से गीले वीले हो जाते हैं वो, तो उसके अंदर क्या फिर क्लॉगिंग नहीं होता, जो फिल्ट्रेट होता है ना, सॉरी जो स्लरी डालेंगे वो फंसेगी नहीं उसके अंदर। The selection of membrane filter for a particular application depends on the particle to be removed. अब कह रहा है किस टाइप का membrane filter लेंगे, ये डिपेंड करेगा कि हमें किस टाइप का पार्टिकल रिमूव करना है। खत्म कहानी। यूज की बात कर लें तो मेन चीज हमारा प्रिंसिपल, कंस्ट्रक्शन, वर्किंग खत्म हो गया। अब कहां यूज करेंगे, used for sterilization of both aqueous and oily liquid, ठीक है। The membrane filter can not be used for filtration of organic solvent, इसके लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है, such as alcohol, ketone, esters and chloroform. Clear है बातें? सिंटर्ड फिल्टर, क्लियर है बातें यहां तक? चलें आगे। सिंटर्ड फिल्टर प्रिंसिपल की बात करें, it works on the principle of depth filtration. Depth filtration क्या होता है बेटा, यहां पर इस तरह से ना, ये तो यहां पर क्या रहेगा, जो पार्टिकल्स हम छानेंगे ना वो यहां से होता हुआ कुछ ना कुछ अंदर आ जाएगा, अंदर आके फंस जाएगा। डेप्थ filteration, अंदर आके फंसेगा, फिर छेद पतले होते हैं, फिर वो मेन जो हमारा लिक्विड होता है वो तो छन के बाहर चला जाएगा, लेकिन जो पार्टिकल्स होते हैं वो इसके अंदर भी आकर के फंस जाते हैं। That is called depth filteration. ठीक है, आगे आते हैं कंस्ट्रक्शन की बात करें। These are made of borosilicate glass. ये किसके बने हुए होते हैं? बोरोसिलिकेट ग्लास के बने होते हैं। अब समझो, borosilicate glass is finally powdered, एकदम महीन पीसा जाता है, sieved and particles of desired size, उसका छान लिया जाता है पीस करके उसे, और जो जिस पार्टिकल साइज हमें चाहिए होता है उसको छान के अलग कर लेते हैं। It is then packed into disc, एक डिस्क के शेप में से पैक किया जाता है, मोल्ड, मोल्ड उसे ढाल लिया जाता है, and heated to a temperature at which adhesion take place, और उसे हीट कर देते हैं कि सारे पार्टिकल आपस में हल्के हल्के आपस में चिपक जाएं। That take place between the particle, है ना, एडहेशन आपस में चिपक जाते हैं। The disc is then fused to a funnel suitable of suitable shape and size. फिर इस डिस्क को हम लोग एक सूटेबल शेप और साइज में क्या कर देते हैं, फ्यूज करवा देते हैं, हीट करवा करके, ठीक है ना। तो सिंटर्ड, कहीं ना कहीं सिंटर्ड का मतलब ही होता है चिपकाना है हमें, ठीक है। तो यहां पर क्या है, सिंटर्ड ग्लास में कांच का हम लोग पीस करके बुरादा बना करके उसके जो पतले पतले महीन बुरादे होते हैं उनको आपस में जोड़ लेते हैं, हीट करके, टेक्निक होती है, ठीक है। फिर जब वो हीट करके बुरादा जुड़ जाएगा फिर उसी बुरादे में से हम लोग छानेंगे। हाँ, कांच छन नहीं छनता है, उसको प्रॉपर तैयार किया जाता है, ठीक है। Working, the sintered glass filters are available in different pore size, अलग अलग पोर साइज में अवेलेबल है। Hence the funnel with the sintered filter is number according to the pore size. इसीलिए जो फनल होता है, है ना, मान लो इसके अंदर किस नंबर का पोर साइज है, इसका हम लोग नंबर डाल देते हैं। मान लो 4 नंबर है, 2 नंबर है, 6 नंबर है, ठीक है, इस टाइप से इसका क्या नंबर डाल देंगे तो उससे आइडिया रहता है कि इसके अंदर किस नंबर का सिंटर्ड वो बोरोसिलिकेट पीस करके लगाया गया है, फिल्टर, आ, फिल्टर पेपर, पेपर नहीं सॉरी फिल्टर ग्लास, ठीक है। These funnel are used for bacterial filtration, यहां तक कि ये बैक्टीरिया को भी छान देते हैं। Sintered filter are also available in stainless steel which has a greater mechanical strength. अब स्टेनलेस स्टील यानी कि उसका भी बुरादा बना करके उसका भी बनाया जाता है, उसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, टूटता नहीं जल्दी। However, they are very much liable to attack by the solution passing through them. But होता क्या है, these are very much liable या लायबल, ये बहुत ज्यादा, आ, क्या कहते हैं कि अटैकेबल होते हैं। इनके ऊपर जब हम लोग सोल्यूशन डाल रहे हैं, जो केमिकल जा रहा है स्टील से, स्टेनलेस स्टील से, है ना, रिएक्शन करने की संभावना थोड़ी ज्यादा होती है। तो however these are very much liable to attack by the solution passing through them. जो सोल्यूशन उसके अंदर जा रहा है वो संभावना है कि उससे अटैक कर जाए, ग्लास जल्दी रिएक्ट नहीं करते हैं। क्लियर है बातें?
Now application of filteration, तो समझ लें यहां पर हम लोग प्रोडक्शन ऑफ स्टेराइल प्रोडक्ट, इतना भी लिख दोगे तब भी चल जाएगा। स्टेराइल प्रोडक्ट मैंने बताया कि हम लोग बैक्टीरिया वगैरह भी छान लेते हैं, जैसे कि HEPA, high efficiency particulate absorbing filter, है ना, ये इसी के बने हुए होते हैं फिल्टर। और laminar air bench provide sterile environment during manufacture of sterile product. ये हेपा फिल्टर होते हैं, बड़े बड़े, अ, मशीन से होते हैं, बाहर लगे होते हैं, जो हवा आती है बाहर से अंदर उसको बिल्कुल ये ब्लॉक कर दे, हवा को ब्लॉक नहीं करेंगे, उसके अंदर से आने वाले माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ब्लॉक कर देते हैं, केवल हवा हवा पास होती रहती है। Bacteria proof filters are used for filtration of thermolabile substance where heat sterilization is not applicable. ये हमने पहले भी डिस्कस कर लिया कि जो बैक्टीरिया प्रूफ फिल्टर्स होते हैं उससे हम लोग थर्मोलेबाइल सब्सटेंस, जो सब्सटेंस हीट से खराब हो सकते हैं, उन सब्सटेंस को हम लोग इसके थ्रू, filteration के थ्रू क्या करते हैं, स्टरलाइज करते हैं, बैक्टीरिया, बैक्टीरिया फ्री बनाते हैं। प्रोडक्शन ऑफ बल्क ड्रग, है ना, बल्क ड्रग मतलब बहुत ज्यादा मात्रा में बल्क ड्रग बनाना। Filtration is an essential step in the removal of impurity from the product. Obviously बात है, बड़ी मात्रा में ड्रग बनाओगे तो हमें उसका filteration तो करना पड़ेगा, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारी मात्रा में क्या है, इंप्योरिटी वगैरह होती है तो छन जाती है वो। तो प्रोडक्शन ऑफ बल्क ड्रग इतना लिख के छोड़ दोगे। Bacteria proof filters are used to filtration of thermolabile substances, इतना लिख करके छोड़ दोगे। मैं फिर कह रहा हूं दिमाग से काम करना, ये नहीं पूरा रटते चले जाओ। हिंदी में भी लिख सकते हो इसको, हिंदी मतलब लिख करके प्रैक्टिस कर सकते हो ताकि याद रहे। प्रोडक्शन ऑफ लिक्विड ओरल्स, अब लिक्विड ओरल्स सिरप वगैरह जो पीते हैं, filtration is very important in the production of liquid orals and other for obtaining clear solution. Obviously बात है, जब हम सॉल्यूशन बना रहे हैं तो बाद में हम लोग क्या करते हैं, उसे छानते हैं सिरप वगैरह को, जिससे कि कोई पार्टिकल वगैरह होता है वो फिल्टर होकर अलग हो जाता है। Example in aromatic water preparation, syrup, elixirs, eye drop, where removal of foreign impurity very important. मन से लिख लोगे ये, है ना, समझ लिया एक बार, अच्छा हर जगह filteration है ना, सिरप हो गया, थर्मोलेबाइल सब्सटेंस हो गए, बैक्टीरिया को फिल्टर करना है, प्रोडक्शन ऑफ स्टेराइल प्रोडक्ट करना है, तमाम हर जगह है। Effluent and waste water treatment, HEPA high efficiency particulate arrestance, ठीक है ना, वेस्ट वाटर और effluent, effluent and waste water treatment. तो वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट अपने आप में एक अलग टॉपिक है, तो फिलहाल सिर्फ इतना समझे जो हमारे घरों से पानी खराब होकर के निकलता है ना, पढ़ा पढ़ रखा हम लोगों ने इसके बारे में, तो वहां पर भी फिल्टर इनका क्या होता है, उनको फिल्टर किया जाता है, तो filteration का इस्तेमाल होता है। तो ऑटोमेटिकली filteration लगभग हर जगह हो रहा है, हर जगह इसका इस्तेमाल हो रहा है, तो एप्लीकेशन में कोई भी चार पांच अपने याद कर लोगे और लिख दोगे। ओके, तो ये था अपना लेक्चर, ठीक है, बहुत बड़ा लेक्चर नहीं था, सिंपल सा लेक्चर था और टफ भी नहीं था, बेसिक था, हम लोग जानते हैं सारी बातें उसके बारे में, केवल थोड़ा सा दिमाग से हमको इसको समझना था, ठीक है ना, और टर्म्स को हमें याद रखना था, कौन सी टर्म्स कहां इस्तेमाल करनी है। क्लियर है बातें? तो करना क्या है, अभी भी कुछ बच्चों को दिक्कत है, कॉल आता है मेरे पास, बेटा मेरे जितने भी वीडियोस हैं यूट्यूब पे, उनमें जब उस पर जो हेडिंग होती है ना, मेरे ना, जो लेक्चर की हेडिंग होगी उस पर क्लिक करोगे लिंक मिलेगा एक, नोट्स, लिंक फॉर नोट्स, वहां नीचे क्लिक करोगे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है ना। तब भी कोई दिक्कत है कॉल कर लें। ये अपना ऐप है, जबरदस्त परफॉर्मेंस के साथ चल रहा है, ये बच्चे लोग इसका इस्तेमाल कर रहे हैं काफी ज्यादा, ठीक है ना, इसका भी तुम लोग यूज कर सकते हो, ठीक है। और सबसे ज्यादा यूज किसका करना है, रिवीजन का। रिवीजन जरूर करना है वरना सारी चीजें बेकार हो जाएंगी। ओके, तो पढ़ते रहो, रिवाइज करते रहो। All the best.